नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूँगा मैं बात करूँगा इंडिया के रिटेल निवेशक के सबसे ज़्यादा पसंदीदा स्टॉक VODAFONE IDEA. तो VODAFONE IDEA के बारे में आज बात करूँगा क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, सर VODAFONE IDEA में मैं पाँच छः रुपया में निवेश किया था और मैं दस बारह रुपया में सेल किया, तो मेरा फंड तो दो गुना से ज़्यादा हो गया। तो मैं यहाँ पे आपको कुछ चीज़ सिखाने वाला हूँ और कुछ चीज़ इस कंपनी के बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन इस आ, मतलब चैनल के माध्यम से आपको मिलता रहेंगे। तो चलो देख लेते हैं आज के इस VODAFONE IDEA शेयर के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले और एक चीज़ मैं अभी आपको जरूर कहूँगा, इस चैनल को तो आप सब्सक्राइब जरूर करेंगे, मैं जानता ही हूँ, और साथ ही साथ आप अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसका भी लिंक नीचे आपको दिया गया है, जाकर एक बार चेकआउट करिए। आप इंटरडे ट्रेडर है तो आपके लिए बेस्ट मतलब टेलीग्राम चैनल है, आप एक बार जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो देखिए सबसे पहले मैं स्टार्ट करना चाहूँगा वेबसाइट के हिसाब से। देखिए VODAFONE IDEA का जो वेबसाइट है उसके जाकर आप रिचार्ज कर सकते हैं, कुछ प्लान्स देख सकते हैं, मगर कंपनी का बिजनेस मॉडल नहीं समझ सकते। हाँ, इस इतना तो आपको समझ में आ ही चुके होंगे और आप इतना है तो जानते ही है कि VODAFONE IDEA जो है वो एक टेलीकॉम इंडस्ट्रीज के साथ जुड़े हुए हैं और शायद आपने VODAFONE IDEA के आप, आप सिम भी यूज़ करते होंगे, मतलब टेलीकॉम का सर्विसेज भी यूज़ करते होंगे। तो, तो आज इस कंपनी के बारे में कुछ डिटेल्स डिस्कस करूँगा। तो क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, सर मैं दो रुपया मतलब तीन चार रुपया में निवेश किया था और मेरा फंड तीन गुना दो गुना हो गया। तो चलो वो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर देकर आपको स्टार्ट करना चाहूँगा। तो देखिए VODAFONE IDEA का जो चार्ट पैटर्न है आप देखेंगे तो, तो लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए आप दिखा दूँ। देखिए कंपनी जब से स्टार्ट हुआ था, कंपनी 2013 में स्टार्ट हुआ था और टू सॉरी 2013 नहीं उससे भी पहले कंपनी स्टार्ट हुआ था। तो कंपनी 2014-15 में सबसे पीक आवर में था, मतलब सबसे टॉप आवर में था। उसके बाद देखिए धीरे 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 किस तरीके से टोटली कंपनी खत्म के नज़दीक में है। तो आप कहेंगे फिर से इस तरीके से बहुत सारे कंपनीज आए हैं, इस तरीके से गिरावट हुआ और उसके बाद फिर से जंप हुआ। देखिए जंप भी हो सकते हैं, ऐसे कोई बात नहीं कि कंपनी बर्बाद भी हो गया कि फिर से नहीं रिकवरी नहीं कर पाएंगे। हाँ, उसको रिकवरी करने के लिए उसको बिजनेस को बनाना होगा, उसका फंडिंग के बहुत ज़रूरत है, मगर फंडिंग का किसी भी तरीके से उसको नहीं मिला है। बहुत सारा वो कोशिश कर चुके हैं, जैसे फाइव जी, फाइव जी लॉन्च करने के लिए वो बहुत कोशिश कर चुके हैं। मैं बहुत बार आपको वीडियो बना के दिया, जैसे नोकिया के साथ, सोनी इरिक्सन के साथ बहुत बार टाई अप किया जो फाइव जी लॉन्च करने के लिए उसको मदद करे, मगर ये कोई भी उसको मदद नहीं करना चाहते क्योंकि वो जानते हैं कि VODAFONE IDEA इसके ऊपर निवेश करूं मतलब मेरा फंड भी डूब सकता है, तो इसलिए वो निवेश नहीं करना चाहते। तो आप कहेंगे सर यहाँ पे जो चार्ट पैटर्न है इसके बेसिस से यहाँ पे जो लेवल है वो मैं तीन रुपया में खरीदारी किए थे और मैंने बेचा करीबन बारह तेरह रुपया में, तो मेरा फंड तो तीन से चार गुना हो गया। तो आप कह रहे हैं कि सर इस कंपनी में पैसा नहीं बनेगा। जी बिल्कुल मैं नहीं कह रहा हूँ कि पैसा नहीं बनेगा, वो तो ट्रेडिंग के बाद हो गया, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग हो गया, स्विंग ट्रेडिंग हो गया, तो इस तरीके से ट्रेडिंग हो गया। तो मैं ट्रेडिंग के लिए कोई बात नहीं करता। हाँ, आप ट्रेडिंग करते हैं इंटरडे लेवल के लिए, उसके लिए मैं जरूर बात करूंगा, क्योंकि वो मैं नहीं कहूंगा, हमारा जो ग्रुप है वो टेलीग्राम में आपको कॉल देंगे, वहां पे जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। मगर आप इन्वेस्टर है, इन्वेस्टर के बारे में बात करूं तो अभी के फिलहाल के लिए इस कंपनी के ऊपर मैं बिग क्रॉस लगाना चाहूंगा, और क्योंकि इस कंपनी के जो परफॉर्मेंस है वो आपको नेगेटिव में ही दिखेगा। तो चलो उसके ऊपर भी बात कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। कंपनी ने रिजल्ट पब्लिश किया, इस बार कंपनी ने रिजल्ट जो पब्लिश किया वो किस तरीके से हुआ वो देख लेते हैं। सबसे पहले देख लेता हूँ कंपनी ने जो रिजल्ट पब्लिश किया वो एक्चुअली, अ, मिलियन में है, तो ठीक है कोई बात नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल इनकम, तो टोटल इनकम किस कितना हुआ, तो यहाँ पे जो फर्स्ट कॉलम है वो क्वार्टर फोर का, मतलब इस क्वार्टर का रिजल्ट। तो क्या हुआ one lakh two thousand seven hundred. सिर्फ आप फिगर देखना, मिलियन में हो, करोड़ों में हो, कुछ भी हो, फिगर देख के ही आपको पता चलेगा कि एक्चुअली कंपनी में क्या हो रहा है। तो आप पिछले क्वार्टर में कितना था, 97,500। यहाँ पे कौन सा क्वार्टर था, क्वार्टर थ्री, और लास्ट क्वार्टर क्वार्टर फोर था पिछले सालों का, वहाँ पे था 96,400। आप कहेंगे सर देखा मैंने बोला था कि कंपनी का इनकम कितना ग्रोथ हुआ, तो अच्छा खासा इनकम तो ग्रोथ हुआ, ठीक है कोई बात नहीं। अभी देख लेते हैं कंपनी का एक्सपेंस कितना हुआ, तो चलो वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे ही पूरा के पूरा पासा पलट गया, कैसा वन लाख सिक्सटी एट थाउजेंड। तो अब आप देख सकते हैं कंपनी का एक्सपेंस कितना बढ़ गया, इनकम के हिसाब से एक्सपेंस कितना बढ़ चुके हैं वन लाख सिक्सटी एट थाउजेंड, जो पिछले क्वार्टर में तो और भी ज़्यादा था वन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड, और पिछले सालों में भी और भी ज़्यादा था one lakh fifty seven thousand. हाँ, आप यहाँ पे एक चीज़ बोल सकते हैं कि कंपनी का जो एक्सपेंस है वो पिछले दो क्वार्टर की तुलना से कंपनी का एक्सपेंस बहुत कम हुआ। तो अभी देखना है कंपनी के हाथ में क्या बचा, तो टैक्सेस भी कंपनी को देना पड़ा। तो उसके बाद टोटल कंपनी के हाथ में आया प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस आप देखेंगे तो अराउंड 65,631। मैं यहाँ पे पॉजिटिव के बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे नेगेटिव के बात कर रहा हूँ। इसका मतलब कंपनी ने जो मतलब रिजल्ट पब्लिश किया वो 65,363 मिलियन का लॉसेस है, जो पिछले क्वार्टर में था 72,300, पिछले सालों में था 70,000। तो हर साल में कंपनी ने क्या कर रहा है, लॉस कर रहा है। आप कहेंगे सर हाँ लॉस तो हुआ मगर थोड़ा सा कम तो हुआ। देखिए आप लॉस तो लॉसेस ही होते हैं, तो आप मान के चलिए आप, आप 100 रुपया मतलब खर्चा कर दिया और आप, आप 80 रुपया खर्चा कर दिया, तो आप कह रहे तो मैं 20 रुपया तो बचा लिया, तो चलो ठीक है कोई बात नहीं, तो फिर भी आपका लॉसेस तो लॉसेस ही है ना। तो देखिए लॉस को रिकवरी कर रहे हैं, अच्छी बात है, मगर कितना रिकवरी कर पाएंगे वो तो बाद में आपको पता चलेगा। तो फिलहाल के लिए कंपनी का जो फिगर है, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो नेगेटिव में है।
तो मैं यही बात आपको समझाना चाहता हूँ, जो कंपनी नेगेटिव में है और जिसके पास बहुत बड़ा कर्जा है, उस कंपनी फ्यूचर में किस तरीके से ग्रोथ करेगा वो खुद कंपनी ही जाने। हाँ, उसको अगर फंडिंग मिलता है, उसको अगर कोई बिजनेस को कोई एक्वायर करता है, तब उस कंपनी को अच्छा खासा ग्रोथ हो सकते हैं, हो सकते हैं। अभी तक तो उस तरीके से कुछ सिक्योरिटी नहीं आया, उस तरीके से कुछ न्यूज़ भी नहीं आया। तो फिलहाल के लिए इस कंपनी के ऊपर क्या करना चाहिए, तो चलो वो भी बात कर लेता हूँ। देखिए कंपनी छोटा मोटा नहीं है, 27,900 करोड़ का कंपनी है, मगर इसका रिटर्न ऑफ इक्विटी मतलब एनुअल इनकम तो पहले देख चुके हैं 28,000 करोड़ का लॉस। कंपनी का डेप्ट देख लीजिए, 2,13,000 करोड़ का डेप्थ। तो फाइनेंस सेक्टर से भी बहुत ज़्यादा डेप्थ है इसका, क्योंकि फाइनेंस सेक्टर भी इससे भी कम डेप्थ लेते हैं और VODAFONE IDEA तो इतना डेप्थ ले, ले चुके हैं और इसी के कारण येस बैंक जो डूब चुके हैं सिर्फ इसी के कारण। तो आप समझ लीजिए बैंक को भी डुबाया और खुद भी डूब गया। तो कंपनी के ऊपर, कंपनी के हाथ में कैश है, दस हज़ार करोड़ का कैश है। आप कहेंगे कैश तो अच्छा है, फिर भी मैं कहूँगा कैश होने से कुछ फ़ायदा नहीं। कैश होने से कंपनी को मतलब जैसे मान के चलिए आपका बुखार हुआ है तो आप छोटा-मोटा मतलब दवाई खा के ठीक हो सकते हैं, मगर आपको ज़्यादा मतलब आपको मान के चलिए आपको डेंगू हुआ है और भी बहुत सारा मतलब बहुत ज़्यादा बुखार हुआ है तो आपको हॉस्पिटल जाना पड़ेगा। तो सेम टू सेम यहाँ पे कंपनी की इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात करूँ तो टेलीकॉम इंडस्ट्रीज़ में अभी तो तीन प्लेयर काम कर रहे हैं, वो भारती एयरटेल और रिलायंस जियो और साथ ही साथ VODAFONE IDEA. तो VODAFONE IDEA अभी तीन नंबर रैंकिंग में है, जब तक जियो नहीं आ जाते तो भारती एयरटेल ही नंबर वन रहेगा। तो कंपनी के बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो कंपनी देखिए हर क्वार्टर में कंपनी लॉस करते जा रहा है, हर क्वार्टर में। हाँ, पहले तो 25 करोड़ तक कंपनी लॉस किया क्वार्टर में, अभी उसको रिकवरी किया 6 करोड़ तक कंपनी लॉस किया है। तो कंपनी के देखिए ईयर ऑफ ईयर के बात के बारे में बात करूँ तो पहले कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट करते थे, जब कंपनी अच्छा खासा चलते थे, जब मार्केट में सब एयरटेल था, मतलब भारती एयरटेल था और साथ ही साथ VODAFONE IDEA था, तब कंपनी ज़बरदस्त काम करते थे। उसके बाद कंपनी का हालत ख़राब हो गया जब मार्केट में जियो आ गया और VODAFONE IDEA, actually VODAFONE IDEA कौन सा था, हच था। तो हच, हच किसको बेचा, आई vodafone को। vodafone किसके साथ जुड़ा, IDEA के साथ, तो इसीलिए VODAFONE IDEA बन गया। तो देखिए कंपनी जब कोई कंपनी अगर दूसरे कंपनी को बेच रहा है, किसी को पूरा के पूरा शेयर बेच रहा है, उसका मतलब समझ लीजिए प्रोमोटर अगर माल बेच रहे हैं मतलब कंपनी में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी है, तो इसीलिए कंपनी को बेच के चला गया। और VODAFONE IDEA और मतलब आदित्य बिरला IDEA वो भी इसके साथ जुड़कर वो तो उसको लगा कि मैं तो पूरा फंस गया। तो चलो कंपनी ने क्या प्रॉफिट दिया, तो एक साल में सात परसेंट तक रिटर्न, कोई बात नहीं, बाकी सारे के सारे पैरामीटर देखेंगे तो लॉसेस ही लॉस देखेंगे।
कंपनी के जो प्रोमोटर्स है उसके बारे में बात करूँ तो प्रोमोटर देखिए 74% प्रोमोटर के पास होल्डिंग है। आपको मैं बहुत बार बोल चुका हूँ कि प्रोमोटर ज़्यादा होने से कंपनी अच्छा होता है, मगर ऐसा भी एग्जाम्पल है प्रोमोटर ज़्यादा होने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कंपनी के ऊपर। क्योंकि देखिए एफ I जो है, जो पहले 15% तक निवेश करके रखे थे, अभी कितना 3% निवेश करके रखा, उसका मतलब डिवाइस कितना 1%, पब्लिक कितना 20% तक। इसका मतलब कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा इसको। अगर माल बेचकर भी भाग भी जाए, मतलब स्टॉक में कोई खराबी भी आए तो इसके कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये था कुछ VODAFONE IDEA का इन्फॉर्मेशन। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर लॉन्ग टर्म निवेशक के लिए ठीक ठाक नहीं है। हाँ, ट्रेडिंग के लिए चलो ठीक है, ट्रेडिंग के लिए कोई बात नहीं होता है, ट्रेडिंग के लिए आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, आपके एनालिसिस के हिसाब से ट्रेडिंग करिए। और लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी से दूरी रहे तो अच्छा है। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे इस वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।